हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे से अनल पे आज के वीडियो में मैं बात करूँगी घर से चूहो को कैसे भगाए क्योंकि मोशली घर में चूहे आ जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा परसान करते हैं तो कभी वो काच की CC4 देते हैं तो कभी कैचन में रखी हुई रोटी का टुकड़ा लेके भाग जाते हैं और खाना जूटा कर देते हैं चूहो अगर घर में रहते हैं तो घर भी बहुत जादा गंदा करते हैं पोटिकर करके हर जगा तो ऐसे में आप चाहे जितनी सफाई रखने की कोसिस करें पर घर सफा नहीं रहत पाता ऐसे तो मार्केट में बहुत सारे आते हैं जिससे आप चुहे को भगास सकें पर उससे इंफेक्शन होने का डर रहता है क्योंकि वो चीजे जहरेली होती है और अगर आपके घर में बच्चे हैं तो बहुत ध्यान देना पड़ता है कि कहीं वो बच्चा ना छूले ऐसे में आप घर में रखी हुई चीजों का यूज़ करके चुहों को घर से भगा सकते हैं या फिर चुहें उन्हें खाके मर सकते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सिस्क्राइब कीजेगा वीडियो को लाइक करजेगा बात करते हैं सबसे पहला मेठट जिससे आप चुहें को भगा सकते हैं चुहों को तेशपत्ते की महत बहुत ज़्यादा अट्रैक करती है पर तेशपत्ते में जो चीजे पाई जाती है वो चुहें अगर उन्हें तेशपत्ता को खाएंगे तो वो मर जाएंगे दूसरी चीज है कटा हुआ प्याज आप घर के हर कोने में रखे कटा हुआ प्याज और इस कटे हुआ प्याज की महक बहुत ही तीखी होती है जिसे सों के चुहें घर से भाग जाएंगे दिसी चीज है गोबर की गोली आप गोबर की गोली बना के चुहों के बिल के सामने रखिए उससे क्या होता है कि गोबर की गोली को खाके वो चुहें मर जाएंगे चौती चीज है आपके खुद के बालों का गुच्छा आपके बालों का गुच्छा आप चुहें के बिल के सामने रख दीजे अगर वो चुहे बालों का गुच्छा खाते हैं तो उन्हें खाके वो तुरन मर जाएंगे जोकि उनके मुगल उनके अंदर ये बालों का गुच्छा फज जाएगा नेस्टीज है फिट करी को पीस कर पॉडर बना कर उनकी छोटी छोटी गोली या फिर वो पॉडर बना कर आप घर के हर कोने में रख दीजे उससे भी चुहे भाग जाते हैं नेस्टीज है काली मेज काली मेज को पीस कर पानी में मिला कर आप इस परे करेंगे घर में तो इसे चुहे भाग जाएंगे लास्ट तरीका है पुदीना का पॉडर बना के उसमें सरसो का तेल डाल के छुटी-छुटी गोली बना कर रखेंगे तो उससे भी चुहे भाग जाएंगे इन में से कोई भी एक मैटड आप घर पे अपलाई कर सकते हैं जो की चुहे को आपके घर से भागाने में मदद करेगा आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को वाश करने के लिए थैंक यू